हेलो दोस्तों जैसे कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था कि जो वीर ता ही अगा इस फरी टेंपल के अंधर जाता है तो उसी वक्त वीर को कुछ आजीब सा ऐसा सुता है तो उसी वक्त जो वीर ता हुआ फिलैमिंग रिक्स को बुला लेता है जैसे वीर ने ग्रेक्स को पकड़ लेती हैं और वीर को अपने तरफ खींचती हैं तब भी वीर का दियान एक खंबे पर बंदी हुई इस्परिट के उपर जाता है जिसे देखने के बाद में वीर कहता है आकिरकार इस इस्परिट को इस खंबे के साथ बांद कर कौन गया मुझे समझ में न सब्सक्राइब बिविता Siweant everyday सब्सक्राइब ल udah जाल निजाता है और इस टेंपल से बाहर निकनने लगती है उसी वक्त हम देखते है कि जो डरकिये मारे लियांग थी वा जौरो से चिलाने लगती है इस बार हम नहीं बचेंगे इस बार में जुरूर मर जाओंगी विरतावा सुनकर जोर जोर से हसने लग दीए और अपने हमले को और तेज कर देती हैं। इसस्प्रीट की आवाज को सुनने के बाद में उस स्प्रीट के अंदर से बहुत तेज और वीर की तरह बढ़ता हैं। जिसे महसुस करने के बाद में जो वीरतावा करता है, किया ऐसा हो सकता है कि ये स्परिट, रोयल स्परिट के उपर की स्टेज़ वाली स्परिटें मुझे यखीर नहीं हो रहा है, तबी वीर के मन में खयाल आता है कि अगर इस स्प्रिट ने मुझे पकड़ लिया तो मैं यहीं पर बंदक बनकर रह जाओंगा और मैसा नहीं कर सकता हूँ इसलिए मुझे जल्दी जितना जल्दी हो से कि यहां से निकलना होगा ऐसा सोचता हूँ वीर तोड़ा सा आगे बढ़ता है और जाते हुए ही पीछे की तरब अपनी एक आख से नजर मारता हूँ उस स्प्रिट के हातों में बंदिवी चेन को बहुती ध्यान से देखता है औ और उस चेन के मुमेंट को याद कर लेता है तब ही वीर को समझ में आता है कि जहां तक इस स्प्रिट की नजर जाती है बस वहां तक इस चेन के मुमेंट को यहां आजमा सकती है उसके आगे नहीं और इसके तोड़ी देर बाद हम देखते हैं जो वीर ता वह उस स्प्रिट टेंपल के अंदर से बाहर निकल आता है वह हम देखते हैं कि जो लियांग थी वह टेंपल से बाहर आने के बाद में जोर जोर से रोने लगती है और वीर से कहती है कमीने तुम मुझे छोड़ दो जल्जी करो और मुझे छोड़ दो लियांग की इतनी बूरी हालत देखने के बीड में वीर को लियांग की ऊपर तरश आजटा है और उसके हाथों को खोलने लगता हैं और लियांग से हस्तेवे कहता हैं माप करना मैंने ये सब कुछ जानबूचकर नहीं किया था बस ये तो गलती से हो गया वीर की इस बात को सुनकर लियांग जोती वह वीर की तरफ गुस्से से दांत पीशती वी कहती है क्या सच में तुमने ये जानबूचकर नहीं किया मैंने कितना मना किया था कि वहां मत जाओ इतना बोलने के बाद में ज वीरता वह नियांग के पास जाता है और नियांग से पूशता है नियांग क्या तुम मुझे एक बात बता सकती हो इस स्प्रिट के अलावा इस सेल्टर के अंदर कोई दूसरा भी एलियन है या कोई स्प्रिट हो जिसके बारे में तुमें मुझे भी बताना हो तुम यहाँ पर क्या कर रही हूँ लियांग की इस बात को सुनकर यह जो एलियन था यह वीर के उपर अटेक नहीं करता है और लियांग के पास चला जाता है और यह एलियन लियांग को चाटने लगता है और लियांग कहती है लिटल ओरेंज आकिरका तुम वापस आई गए मै तुम्हारा कपसे वेट कर रही हूँ यह सब देखने के बाद में जो वीरतावा सामने की तरफ देखतावा करता है क्या लिटिल ओरेंज इस विचितर एलियन के अंदर से निकलने वाली जो ओरा है वह तो एक सुपर एलियन का लग रहा है ना सही बोला ना मैंने जब वीरे सब को समझने की कोशिस कर रहा था तो उसी वक्त हम देखते हैं कि जो लियांग थी वह वीर की तरफ उंगली करती वी उस लिटिल ओरेंज से करती हैं लिटिल ओरेंज इस बूरी सकल वाले आदमी ने जो बहुत ज़्यादे धमकाया तुम मेरी मदद करो इसे समालो लियांग की बात को सुनकर लिटिल ओरेंज वीर के उपर तूट पड़ता है वहीं उसी वक्त हम देखते हैं कि जो वीर था वह भी अपनी सिलर फोक्स को बुलाता है लिटिल ओरेंज की तरफ जलता है वहीं दूसरी तरह हम VIR को देखते हैं जो अपने प्रफिसर मंत्र का यूज करके उस लिटिल ओरेंज को स्केन करता है जिससे VIR को यहां पर पता छलता है कि यह जो लिटिल ओरेंज है यह दूसरी पीडी का सुपर एलियन है क्योंकि इसकी जो मास्क से साथ हड़ियां जुड़ी हुई है वह बिल्कुल दूसरी पीडी के सुपर एलियनों के साथ जुड़ी हुई है और यह जो एलियन है यह अपने पीडी का सबसे छोटा एलियन है बलकि ये आकार में बहुत ही बड़ा है उसे कुछ फरक नहीं पड़ता है जब वीर फ्रोफेसर मंतरा की मदद से ये सब कुछ जान रहा था तो उसी वक्त हम देखते हैं कि जो लियांग थी वह वीर की तरफ गुसे से देखती हैं अपने मन में कहते हैं लियांग की इन बातों को सुनकर जो वीर तरफ लियांग से कहते हैं इन बचकानी बातों को छोड़ों में तुमसे कुछ परसन पूछना चाहता हूँ जवाब दोगी तो मैं लिटल ओरेंज ने जो मेरे उपर हमला किया है मैं उसे बूल जाओंगा अगर तुम मेरे उन सवालों का जवाब गलत देती हो तो मैं तुमारे इस लिटल ओरेंज वोटेवर जो भी इसका नाम है मैं इसे स्परिट टेंपल के अंदर फेक दूँगा और फिर तुम देखती रहना और रोती रहना ठीक है ना वीर की इन बातों को सुनकर लियांग का तो पूरा एटिटूडी चेंज हो जाता है और लियांग वीर से बहुत ही प्यार से कहती हैं अरे नहीं यह तो मेरा का सिंद देखते हैं जहां पर वीर लियांग से बहुत सारे क्यूशन करता हैं और लियांग उसके सभी क्यूशनों का आंसर देती हैं और आंसर देती हुई जो लियांग थी वह मन में जोर जोर से वीर को गालियां देती हुई कहती हैं साले कमीने तुमने मेरी छे बोतले प पिया हैं और तुम इन्हें बस कुछी देर में खतम कर चुकी हो और इसी तरीके से दो पांच गालिया देने के बाद में अपना गुस्तसांत करती है और लियंग वीर को बतती हैं कि जब यहां का युद समाप तो गया तो जब मैं यहां से बच गए थी तो उस वक्त मुझे लिटिल ओरेंज मिला जिससे मेरी जान पहचान हो गए और मेरे इससे दोस्ती हो गई और फिर हम दोनों साथ काम करने लगे और सासिकार करने लगे जिससे मेरा अच्छा टाइम निकलने लगा और इसी तरह के से जो लियंग थी वो अपनी पूरी बात वीर को बता देती हैं लियांग की पूरी बास सुनने के वाध में जो वीरता हुआ लियांग के तरफ देखता हुआ और जो सुपीता हुआ लियांग से कहता है तो तुमारे परिवार का मातरक चू हैं तो एलैंस के अंदर जहां तक मुझे बढता है चू परिवार के नाम के बहुत सारे लोगे बस तुमारे परिवार के बारे में जानना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लेकिन मैं कोशिस करूँगा कि तुमारे परिवार को केसे ढूंडा जा सके तो इस बात के तुम चिंटा तक नहीं ताकि यह खतम ना हो जाएं और इसने बस कुछी देरे मेरी सारी बोतले खतम कर दी यहां आकरी बोतले मुझे कुछ भी करके इसे पीना होगा और इतना सब कुछ सोचने के बाद में जो लियांग थी वह फटा पड़ से वीर की हाथ से वह ड्रिंक की बोतल कोस्ती है करके बाद में जो लियांग थी वह वीर की तरफ देखती हैं अगर तुम मुझे माना चाथे हो तो मैं एक राजकुमारी की मौत मरना चाथी हूं और इतना कहने के बाद में जो लियांग थी वह 10-20 कदम फीचे की तरफ जाती है और पोज लेती है वी वीर से कहती है तो बताओ तुम क्या करना चाहती हो लियांग की इन सब बातों को सुनने के बाद में जो वीर तावा लियांग की तरफ चस्मा निचा करता हुआ काता है तो अब मुझे तुम्हें बताना का कि मैं क्या चाता हूँ और इतना कहने के बाद में जो वीर तावा मुर कर चला जाता है और वहीं जो लियांग थी वह वीर को जाता हुआ देखकर हसने लगती है और वीर से कहती है नहीं नहीं तुम कहीं भी जा सकते हो मेरे इससे क्या मतलब है बस मैं तो ऐसे पूछ रही दी और जो वीर ता वह फिर से सेल्टर की अंदर चला जाता है और लियंग उसे जाता हुआ देखती है और हाथ लाती तो शेर कर दो और अगला एपिसोड बहुत ही जल्द आने वाला इसाइद में कल्य अपलोड कर दोंगा और इसे आज